प्लांटिंग करने वालों पर सक्त हो गया है इसी गड़ी में निगम ने भिलाई के कुरूद शेत्र में अवैद रूप से प्लांटिंग किये जाने की जानकारी प्राप्त होने पर मौके पर पहुँचकर कारवाई की है आपको बता दें कि वार्ड 16 रूंग्टा कॉलेज के पीछे एवं चंदूलाल चंद्राकर मेमोरियल कॉलेज जाने वाले रोड पर अनाधीक रत रूप से मुरूम से निर्मान किये गए मार्ग सनरचना को निगम की टीम ने जेसी भी से ध्वस्त किया है मौके से छे हाईवा मुरंभी जब्द किया गया है जोन टू वैशाली नगर के सहायक राजस्वदिकारी संजवर्मा ने बताया कि वार्ड 16 कुरूद शेत्र के रूंग्टा कॉलेज के पीछे एवं चंदूलाल चंद्राकर मेमोरियल मेडिकल कॉलेज जाने वाले रास्ते में अवैद प्लांटिंग की शिकायत मिलने पर निगम का अमला मौके पर पहुँचा और कारवाई प्रारंब की इस दोरान मौके पर कोई व्यक्ति सामने नहीं आया दोनों सल के करीब आठेकर जमीन पर चूना मार्किंग कर ले आउट मुरूम से मार्ट संरचना तथा प्लांटिंग संबंदिद बोड लगाए गए थे जिसे जेसी भी से ध्वस्त किया गया इस कारिय में एक जेसी भी और दो डंपर की मदद ली गई उनलेखनी है कि निगम प्रशासन अवैद निर्मान अवैद रूप से प्लांटिंग पर लगामकस ने लगातार कारिवाई करने के साथ ही इस संबंद में आने वाली शिकायतों पर त्वरित कारिवाई कर रही है निगम आयुक्त रगवनशी ने अवैद प्लांटिंग अवैद कबजा एवं अवैद निर्मान के खिलाफ सक्त कारिवाई करने के निर्देश समस्त जोन आयुक्तों को दिये हैं जिस पर जोन आयुक्त जोन क्रमांक दो पूजा पिल्ले की टीम ने आज कुरूद शेत्र में अवैद रूप से किये जा रहे प्लांटिंग पर कारिवाई की आज की कारिवाई में निगम के अधिकारी, कर्मचारी, तोड़फोर टीम के साथ पहुंचे और मुरूम से बनाए गए मार्क सनरचना, चूना से किये गए मार्किंग को जेसी बी के माध्यम से द्वस्त किया गया दुर्ख भिलाई से राज जंदर गाड़े वे सुनील सोनी की रिपोर्ट ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बेल आइकन को खिलिक करें हमारी चैनल को लाइफ, शेर और सब्सक्राइब करें घन्ने वाद राज घराना एंड जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटरप्राइब